आर्सोनी न्यूस खबर आपके आर्सोनी न्यूस खबर आपके सौध दिल्वावा के मंदिर के दर्शन आज हम आपको करा रहे हैं यह मंदिर 360 साल पुराना है और इसका इतिहास यह है कि यहाँ पर जो भी सच्चे मन से अपनी मनोकामनाओं को ले कर आता है खोली बाबा उसकी मनोकामना को पूर्ण करते हैं आज हमारी सहायता पृती कश्चप इसी मंदिर की मान्यत्ता को जानने के लिए रजोकरी गाउं में पहुची और मंदिर के लोगों से बाचित करी और मंदिर की पिसे स्ताय बताई कि जब मंदिर बना था आज से 3-60 साल पहले तो कितना बड़ा था और आज आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि एक विसाल रूप में मंदिर तयार है लोगों की आस्था और भावना बनी हुई है और लोगों की मनुकामना पूर्ण होती है जिसके बाद यहाँ पर हर कोई दूर दूर से अपनी मनुकामना को पूर्ण करने के लिए आता है और भगवार खोली वाले बाबा का उसकी मनुकामना को पूर्ण करते हैं तो चलिए देखते हैं प्रिती कश्यप के साथ ये खास रिपोर्ट नमस्कार आप देख रहे हैं आर सोनी न्यूस मैं हूँ प्रिती कश्यप आज हम आपको लेकर आए साउध दिल्ली के रोजोकरी गाउ में जहां पर एक इतिहासिक मंदीर है खोली बावा के नाम से प्रचली थैवो इस मंदीर में बहुत मान्यता हैं इस मंदीर का क्या रहस्य है क्या इतिहास है अंदर हम दर्शन के दोरान इस मंदीर से जुड़ी विभिनिता हैं इस मंदीर से जुड़ी इतिहास को जानेंगे आईए इससे पहले मैं आपको अंदर मंदीर के दर्शन करवाऊंगी उसके बाद हम जानते इस मंदीर से जुड़ी हुई जानकारिया अब हम मुख्ये द्वार से अंदर मंदीर के में मूर्ती जहां है गर्ब ग्रह के अंदर आए हैं यह जो आप मूर्ती देख रहे हैं यह बाबा खोली वाले बाबा जी की मूर्ती है इस मंदीर की मानिता इतनी परमुख है कि यहां से दूर दूर तक लोग दर्शन करने के लिए आते हैं साथ ही मैं आपको नीचे गर्ब ग्रह में भी लेकर जाना चाहती हूँ जहां पर पूजा अर्चना की जाती है और साथ ही साथ यहां पर दिये भगवन की जो आस्ता है लोगों के साथ वहां पर मैं आपको दिखाऊंगी गर्ब ग्रह में क्या है किस तरह से क्या चीज है यहां पर बाबा का क्या स्थान है यहां झहां यहां जहां मैं आपको लेकर आई हूँ यह कोली वाले का गढब स्थानि kid इम्ट आप देख सकते एक जोद जल रही है और शिधी भागवां जी की मूर्ति भी है और यह एक गर्भ रेके जैसे है यहां पर पूरा आप देख सकते हैं एक यह गंड जोग चल रही है यहां पर यह बाबा की शायद बाबा की जो भक्त है या अनुयाई है उनके लिए यह समाधी लगाने का एक अच्छा स्थान है यह कह सकते हैं यह पर एक एक शान्ती एक सुकून मिलता है इस जगे में आकर यह भी हम कहा सकते हैं काफी अच्छी जगह हैं बहुत शान्ती हैं यहां पर मंदिर में और भी देवी देपताओं की मूर्तिया है यहां पर हम आपको उनके भी दर्शन करवाते हैं खोली बाबा के सास्त यहां पर आपको और भी देवी देपताओं की जो हिंदू धर्मे जिनकी बहुत माननेत है उनकी